हेलो दोस्तों, तो कैसे हम बात करने वाले हैं class ninth summer vacation time table. Class ninth में हो तो क्या आपका टाइम टेबल होना चाहिए, बात करेंगे आज की वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग से। तो मॉर्निंग में आप सेवन थर्टी पर उठ जाना है। सेवन थर्टी पर उठने के बाद seven thirty to nine A M ये आपका टाइम है मॉर्निंग एसेंशियल वर्क का, यानी कि आपको सुबह उठ के शावर भी लेना होगा, ब्रेकफास्ट भी करना होगा, बाकी अपने काम भी करने होंगे। उसके साथ साथ आपको जो भी काम है आपको सब इसी टाइम में आपको कर लेने हैं, जितने भी आपके मॉर्निंग वर्क होते हैं। उसके बाद नाइन टू टेन इस टाइम पर आप अपने जो काम रिमेनिंग है घर के अंदर, आप चाहो तो घर में किसी की हेल्प कर सकते हो, आपको वो कर लेने हैं। टेन टू इलेवन थर्टी ये आपका स्टडी टाइम है। स्टडी करो उस टाइम पर अच्छे से, अपना होमवर्क है उसको कंप्लीट करो और उसको करने के बाद इलेवन थर्टी से ट्वेल्व तक आपको रेस्ट करना है। रेस्ट करने के बाद ट्वेल्व टू वन थर्टी ये आपका हॉबी टाइम हो जाएगा। कोई नया नई चीज़ सीख सकते हो, गिटार सीख सकते हो, कोई कोई नया इंस्ट्रूमेंट सीख सकते हो, या फिर अगर आप, आपके पास पेट है तो उसकी केयर कर सकते हो, गार्डन में प्लांट्स लगा सकते हो। बहुत से काम है जो आप इस टाइम पर कर सकते हो। वन थर्टी टू टू थर्टी ये आपका लंच टाइम है। इस टाइम पे लंच करो अच्छे से और थोड़ी देर का रेस्ट कर सकते हो क्योंकि आप हो सकता है थोड़े थक गए होंगे। उसके बाद है वन थर्टी टू फोर ये आपका टाइम है मैथ्स और साइंस का। आप इस टाइम पे मैथ्स और साइंस पढ़ेंगे। Class 9 में आप अभी आए हैं तो आपको ज़रूरी है कि मैथ्स और साइंस पे एक्स्ट्रा फोकस लेके चलें। अगर आप चाहें तो इस summer vacation में कहीं पर कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं घर के आसपास, ताकि आपको जाने में आसानी हो और आप अच्छे से पढ़ पाओ और इस एक महीने में आप अपनी मैथ्स और साइंस को इंप्रूव करके क्लास में अच्छा परफॉर्म कर पाओ। आपके कोचिंग टाइम इसमें कहीं भी मैनेज हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम फोर थर्टी टू सिक्स थर्टी ये आपका प्लेइंग टाइम है, आप इस टाइम पे बाहर खेल सकते हो। बट अगर आपका कोचिंग टाइम है तो इस टाइम पे अपने आप कोचिंग को शिफ्ट कर सकते हो। अगर आपके पास टाइम बचता है तो फोर थर्टी टू सिक्स थर्टी पर आप थोड़ा बहुत बाहर खेल लेंगे या फिर अपना कोई कोई दूसरा काम कर लेंगे। उसके बाद है सिक्स थर्टी टू एट ये आपका टाइम है लैंग्वेज और मैथमेटिक्स टाइम। इस टाइम पे आपको हिंदी इंग्लिश करनी है क्योंकि आपको उसको भी इंप्रूव करना है, क्योंकि वो सब्जेक्ट ऐसे हैं बच्चे भूल जाते हैं और उसमें मार्क्स उनके डाउन हो जाते हैं। तो आपको कोशिश करना है कि इन सब्जेक्ट्स को अच्छे से फोकस करेंगे, राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, डिफिकल्ट वर्ड्स याद करेंगे और हो सकेगा तो अपनी ग्रामर पर अच्छा ध्यान देंगे। आप ये ऑलरेडी कर चुके हो तो मैथमेटिक्स पढ़ लेंगे इस टाइम पर, एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, या फिर स्कूल से जो भी आपको वेकेशंस के लिए याद करने का मिला है तो वो आप इस टाइम पर याद करेंगे, ताकि आप आपके वेकेशंस के बाद जो भी आपके यूटीज़ होंगे, टेस्ट होंगे, उसमें आप अच्छा परफॉर्म कर पाओ। उसके बाद है एट टू नाइन, इस टाइम पर आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं, थोड़ा रिफ्रेश हो सकते हैं। देन नाइन टू नाइन थर्टी ये आपका डिनर टाइम है, डिनर करो, थोड़ी देर रेस्ट करो और उसके बाद नाइन थर्टी टू ट्वेल्व थर्टी ये आपका टाइम है जिस टाइम पर आप कोई एक अच्छी चीज़ पढ़ सकते हो। फॉर एग्जांपल आप चाहो तो अपनी स्कूल की साइंस की बुक पढ़ सकते हो, आप चाहो तो अपने स्कूल की हिंदी या इंग्लिश की बुक की स्टोरीज़ पढ़ सकते हो, या फिर कोई दूसरा सब्जेक्ट जो आपने कम करा है ऐसा सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, ताकि आप उसको पढ़ो, उससे उसको पढ़ते हुए आपको नींद आ जाए और आप सो जाओ। तो ये था आज का टाइम टेबल, होप आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको Class 9 की और टिप्स चाहिए तो आप ये वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी हेल्प करेंगी। तो मिलता है आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.